हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel short tricks one M में। इस वीडियो में हम करेंगे chapter nine some applications of trigonometry के most important questions for CBSE board. और इससे पहले मैं आपके इसके एट चैप्टर्स कंप्लीट करा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप मेरे चैनल पर जाकर उन वीडियो को देख सकते हो। तो इस वीडियो से आपका एक क्वेश्चन फिक्स हो जाएगा, क्योंकि इससे एक क्वेश्चन आता ही आता है सम एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिगोनोमेट्री, और हो सकता है आपके आपका एक केस बेस्ड में भी पूछ सकता है इससे, क्योंकि आपके आपके केस बेस्ड भी हैं, तो हो सकता है उसमें से चार क्वेश्चन एक पैराग्राफ दे के चार क्वेश्चन केस बेस्ड में पूछ ले, नहीं तो एक क्वेश्चन इसमें से फिक्स रहता है, चार से पाँच नंबर आपके चैप्टर देखे जाएगा। तो देखते हैं question number one. Question number one हमें दिया गया है, A B is the tower of height fifty metre, a man standing on its top. ठीक है, observes two car on the opposite sides of the tower with the angle of depression thirty degree and forty five degree respectively, find the distance between the two cars. तो इसमें कहा है एक टावर है, पहला कुछ फर्स्ट है, एक टावर है जिसकी हाइट है फिफ्टी मीटर, ठीक है, और एक यहाँ पर्सन खड़ा है जो ऑब्जर्व कर रहा है दो कार्स को, एक थर्टी डिग्री पर है यहाँ से, तो ये एंगल यहाँ से बनेगा थर्टी डिग्री, और दूसरी साइड है एक ये फोर्टी फाइव डिग्री पर, ठीक है। तो ये दो कार्स हैं और हमसे इन दोनों कार्स के बीच की डिस्टेंस पूछी है। तो मान लो ए है, ये बी पॉइंट है, ये सी है। तो आपको ये तो पता ही है, जब ये लाइन इसके पैरेलल है तो ये एंगल इसके बराबर होगा, तो ये भी थर्टी डिग्री होगा क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। ये फोर्टी फाइव है तो ये भी क्या होगा फोर्टी फाइव। तो यहाँ से आपका जो एंगल कितना है सी ए बी कितना होगा थर्टी डिग्री, एंड एंगल इस पॉइंट को पी मान लो, ये C B C B P कितना होगा फोर्टी फाइव। आपके पास दोनों एंगल है, हाइट दी है, तो आप यहाँ से टेन थर्टी निकाल के ए पी की वैल्यू निकाल सकते हो, यहाँ से टेन फोर्टी फाइव लगा के बी पी की, और दोनों को ऐड करके क्या आ जाएगी हमारी डिस्टेंस बिटवीन टू कार। तो कैसे करेंगे, in triangle C A P, C A P में देखें तो हम टेन थर्टी क्या होगा, सी पी यानी कि fifty upon A P, tan thirty की value one upon under root three, fifty upon A P. तो यहाँ से ए पी की वैल्यू क्या आ गई, क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लाई होगी फिफ्टी अंडर रूट थ्री। ऐसे ही आप दूसरे ट्रायंगल में करोगे, इन ट्रायंगल, दूसरा ट्रायंगल है हमारे पास बी पी सी या सी बी पी, तो इसमें टेन फोर्टी फाइव लगाएंगे। आपको पता है टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर है फिफ्टी और बेस क्या है बी पी, तो इसकी वैल्यू वन होती है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, बी पी बराबर फिफ्टी। यूनिट दी थी मीटर, तो ये मीटर में। अब आपसे पूछा था डिस्टेंस बिटवीन टू कार, तो डिस्टेंस बिटवीन टू कार्स कितना है फिगर के हिसाब से ए बी, और ए बी किसके इक्वल होगा, A P plus B P के, A P plus B P. तो A P fifty under root three plus fifty, तो ये क्या होगा फिफ्टी, कॉमन लेंगे यहाँ से under root three plus one, तो ये इतना होगा आपका आंसर। ठीक है, क्योंकि इसमें अंडर रूट थ्री की वैल्यू पुट करने को कहा नहीं है, तो यही होगा आपका आंसर। देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू। टू में कह रहा है as observe from the top of a light house hundred metre above sea level. Hundred metre sea level से कोई टा वो है लाइट हाउस, उससे एक कोई ऑब्जर्व कर रहा है the angle of depression of a ship sailing directly towards it. जो इस जो लाइट हाउस है इसकी तरफ एक बोट आ रही है, ठीक है, शिप, तो वो जब चल रही है तो उसका एंगल चेंज हो रहा है थर्टी डिग्री से forty five degree. Determine the distance travel by the ship during this time. तो ये कह रहा है एक कितना हंड्रेड सेंटीमीटर नहीं हंड्रेड मीटर, ठीक है, कोई ऊंचा एक लाइट हाउस हो गया हमारा, और एक यहाँ कोई खड़ा होकर ऑब्जर्व कर रहा है कि कोई शिप थर्टी डिग्री से फोर्टी फाइव डिग्री पर आ गई। यहाँ वो थर्टी डिग्री एंगल बना रहा बना रही थी। ये वैसे एंगल मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, एंगल यहाँ से है क्योंकि जो आदमी यहाँ से ऑब्जर्व कर रहा है ऊपर से तो वो बनाता है एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, ये थर्टी बने डिग्री बनेगा, ये फोर्टी फाइव डिग्री। वैसे अब ये इसके पैरेलल है, ये मैंने यहीं तक, चलो इसे यहीं तक रहने दो। तो इसका ये एंगल इसके बराबर होगा और ये फोर्टी फाइव डिग्री इसके बराबर, क्योंकि ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। इसे मान लो ए बी सी और ये पी पॉइंट है। ठीक है, और ये हमें हंड्रेड मीटर दी है। हमसे डिस्टेंस बिटवीन क्या पूछ रहा है, determine the distance travel by the ship. जो शिप यहाँ से थर्टी डिग्री से फोर्टी फाइव डिग्री एंगल तक मूव हुई है, तो ये डिस्टेंस हमें फाइंड करनी है, यानी कि ए पी जो उसने ट्रैवल की। तो ये भी सिंपल है, आप पहले टेन थर्टी का यूज करोगे फिर टेन फोर्टी फाइव का, तो उसमें पहले ये पूरी वैल्यू आ जाएगी, फिर ये आ जाएगी, उसमें से घटा के ये। तो देखो कैसे करोगे, in triangle A B C, A B C में देखोगे तो आप यहाँ से तो टेन थर्टी लगा देंगे हम। टेन थर्टी इसके हिसाब से क्या होगा, परपेंडिकुलर यानी कि बी सी और base A B. Tan thirty की value one upon root three, B C की वैल्यू हंड्रेड मीटर क्योंकि हमें हाइट ऑफ लाइट हाउस दी है और ए बी हमें पता नहीं है, तो ए बी की वैल्यू कितनी आ गई, hundred under root three metre. ठीक है, अब ऐसे ही दूसरा क्या बनना हमारा, दूसरा बनेगा हमारा पी वी सी। तो in triangle P B C, क्योंकि जो एंगल हमें दिया होता है एंगल ऑफ एलिवेशन या डिप्रेशन, उसी को हम ट्रायंगल बना लेते हैं। तो इसमें क्या होगा, टेन फोर्टी फाइव किसके बराबर, इसकी भी परपेंडिकुलर बी सी है यानी कि हंड्रेड और ये पी बी। तो यहाँ से क्या आएगा, टेन फोर्टी फाइव की value one, hundred upon P B, तो पी बी की वैल्यू कितनी आ गई, क्योंकि यहाँ चली जाएगी हंड्रेड मीटर। अब मैंने क्या बताया था, डिस्टेंस ट्रेवल बाय कार कितनी होगी, ए पी, और ए पी कितनी होगी, ए बी टोटल में से पी बी को घटा देंगे। ठीक है, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय कार कितनी है, ए पी, और ए पी की वैल्यू है A B minus P B. A B की value hundred under root three आई थी, माइनस पी बी की वैल्यू हंड्रेड आई थी, हंड्रेड कॉमन आ गया तो under root three minus one रहेगा, और इसमें हमें अंडर रूट थ्री की वैल्यू पुट करने को कहा था वन पॉइंट सेवन थ्री, तो हंड्रेड वन पॉइंट सेवन थ्री में से बन जाएंगे तो जीरो पॉइंट सेवन थ्री बचेगा, और हंड्रेड की जीरो पॉइंट सेवन थ्री मल्टीप्लाई होगी तो सेवेंटी थ्री मीटर। तो कितनी वो कार डिस्टेंस उसने ट्रैवल की थी, ए पी सेवेंटी थ्री मीटर। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है at a point of level ground the angle of elevation of a vertical tower is found to be a such that tan alpha 1 by 3. After walking 100 meter towards the tower, the angle of elevation beta becomes such that tan beta 3 by 4. Find the height of tower. तो इसमें कह रहा है कोई वर्टिकल टावर है, ठीक है, is and angle of elevation दिया हमें, पहले जो दिया था वो टेन अल्फ़ा की वैल्यू दिया, मान लिया अल्फ़ा है, और फिर वो हंड्रेड मीटर चल जाता है यहाँ से, यानी कि यहाँ से यहाँ तक हंड्रेड मीटर चल गया, तो ये एंगल कितना बन गया, बीटा। तो ये मान लिया ए बी सी और ये पॉइंट पी है, और हमें जो दिया हुआ है वो दिया है टेन अल्फ़ा कितना दिया है वन बाई थ्री, और tan beta three by four. हमसे पूछ रहा find the height of tower. अब हम देखेंगे हाइट क्या है हमारी, बी सी, ठीक है, इसे मान लो एच से शो कर देते हैं, let H is the height of tower. तो देखो कैसे निकालेंगे, यहाँ से देखें हम in triangle A B C, A B C में टेन अल्फा कितना होगा, बी सी क्योंकि परपेंडिकुलर, और ए बी बेस, लेकिन हमें कितना दिया हुआ है tan alpha one by three, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ए बी की वैल्यू निकालूँ तो कितनी आएगी, three B C, A B बराबर थ्री बी सी, ठीक है। एक तो हमारे पास ये आ गई। अब ऐसे ही दूसरे ट्रायंगल में पी बी सी में टेन बीटा लगाऊं तो टेन बीटा कितना होगा, बी सी बटे बी पी या पी बी। तो टेन बीटा की वैल्यू कितनी दी हुई थी क्वेश्चन में, थ्री बाई फोर, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, three B C, four B C बराबर three P B, four B C बराबर थ्री पी बी, ठीक है। अब देखो इसमें और इसमें दोनों में बी सी कॉमन है, इसमें भी इसमें भी, तो यहाँ से बी सी की वैल्यू फाइंड कर लो, कितना आएगा ए बी अपॉन थ्री, और यहाँ से बी सी की वैल्यू कितनी आएगी, three upon four P B. ये मान लो वन, ये टू, जब कंपेयर करोगे तो दोनों को from Equation one and two, दोनों से क्या आएगा, बी सी बी सी, जब इनकी लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड भी बराबर होंगी, यानी कि ए बी अपॉन थ्री किसके बराबर होगा, three P B upon four के, ठीक है। तो यहाँ से फोर ए बी और ये थ्री यहाँ जाएगा तो थ्री थ्री जा नाइन पी बी, तो यहाँ से आपको A B ratio P B मिल जाएगा। A B ratio P B कितना आएगा, नाइन रेशियो फोर, क्योंकि जो ए बी के सामने वैल्यू है वो ए बी की होगी और जो पी बी के सामने वैल्यू है वो पी बी की होगी, यानी कि फोर, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास A B ratio P B. अब क्वेश्चन में क्या कहा था, तो अब क्या कर सकते हो, आपके पास ए बी पी बी है, लेकिन यहाँ हमें ए पी की वैल्यू हंड्रेड दी है। अगर मैं अब इससे ए बी पी बी से ए पी निकाल लूँ, कैसे निकाल सकता हूँ, ए पी में से ए बी में से पी बी को घटा दूंगा तो मुझे ए बी मिल जाएगा। तो जब रेशियो में दी होती है वैल्यू तो मान लो let A B is nine x and P B is four x, ठीक है। तो ए पी कितना होगा, A B minus P B, यानी कि nine x minus four x, तो कितना आ गया फाइव एक्स। बट आगे कर देता हूँ मैं, बट हमें क्या गिवन है, ए पी बराबर हंड्रेड मीटर, तो इससे क्या होगा, फाइव एक्स हंड्रेड मीटर के बराबर होगा और एक्स की वैल्यू क्या होगी, hundred upon five twenty metre. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देख लेना। अब आपके पास एक्स की वैल्यू ट्वेंटी मीटर आई है, तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हो, ए बी भी निकाल सकते हो और पी बी भी, ठीक है। तो एक निकाल लो, अगर मैं ए बी निकालूंगा तो बी सी निकाल दूंगा, तो मैं ए बी के निकाल लेता हूँ। तो ए बी कितना था, nine x, then A B बराबर कितना हो जाएगा, नाइन इंटू एक्स की value twenty, one eighty metre. और बी सी क्या होगा, height of tower B C थी हमारी कितनी होगी, ए बी अपॉन थ्री थी, यानी कि one eighty upon three, sixty metre. बस आपको वैल्यू पुट करते चलना, बाकी सिंपल है, कुछ नहीं है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप दोबारा वीडियो को बैक करके दोबारा देख सकते हो, तो एक और बार देखोगे तो आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। देखते हैं question number four. Question number four में कहा रहा है the angle of elevation of the top of a tower from a point on the ground, ठीक है, which is thirty metre away from the foot of the tower is thirty degree, find the height of the tower. तो इसमें कह रहा है एक टावर है, And angle of elevation कितना बनना है, थर्टी डिग्री, विच इज, और ये पॉइंट थर्टी मीटर अवे है फुट ऑफ द टावर से, तो ये वैल्यू दी है हमें थर्टी मीटर। ये ए है, ये बी है, ये सी, और हाइट ऑफ टावर पूछ रहा है हमसे, तो लिख दो let height of tower is H. आपकी मर्जी, आप बी सी भी लिख सकते हो, बी सी दी है तो। तो in triangle A B C tan thirty कितना होगा, हाइट एच अपॉन और ए बी जो बेस है थर्टी, टेन थर्टी की value one upon under root three H upon thirty. तो जब क्रॉस करोगे तो ये ऊपर पहुंच जाएगा क्योंकि एच यहीं रहने दो, तो thirty upon under root three. कभी भी अंडर रूट को नीचे नहीं छोड़ते, तो इसे हटाने के लिए कर, क्या करेंगे, सेम से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे, तो यहाँ आ जाएगा थर्टी अंडर रूट थ्री, नीचे आ जाएगा थ्री, थ्री से टेन टाइम्स, तो हाइट कितनी आ गई ten under root three metre. तो ये तो सिंपल था बहुत। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, बस तीन और हैं जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मैंने इसी में कवर कर लिए हैं। तो फाइव में कहा है angle of elevation of the top of a building from the foot of a tower is thirty degree. ठीक है, तो मैं अलग अलग फिगर बना लेता हूँ एंड और देख लेते हैं। Angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building is sixty degree. If the tower is sixty metre high find the height of building. तो ये एक हाइट है, एक टावर है, एक बिल्डिंग है। तो एंगल ऑफ एलिवेशन किससे ज़्यादा बनना है, तो टावर ऊंचा होगा, ये टावर मान लो, ये बिल्डिंग है हमारी। बिल्डिंग से जो फुट ऑफ टावर से एंगल बनना है वो कितना है, thirty degree angle of elevation. और जो टावर से बिल्डिंग के फुट पर बन रहा है वो दिया है हमें सिक्सटी डिग्री। ठीक है, एंड और भी कुछ दिया है इसमें, the tower is sixty metre high, tower की हाइट दी है sixty metre, find the height of building. और हाइट ऑफ बिल्डिंग हमसे पूछ रहा है, लेट मान लो एच, ये पॉइंट है ए बी सी डी और इसे मान लो ओ। ठीक है, तो ये भी सिंपल है, हमें एक वैल्यू दी हुई है, इससे हम बेस को निकाल लेंगे, फिर बेस का यूज करके हम हाइट निकाल देंगे। तो देखो कैसे करेंगे, पहले लिख लो let H be height of building, building की हाइट कितनी है हमारी, एच है। अब हम कौन से ट्रायंगल को कंसीडर करेंगे जो वैल्यू हमें दी हुई है, यानी कि बी सी। तो in triangle A B C, ए बी सी में सिक्सटी है तो टेन सिक्सटी कितना हो गया परपेंडिकुलर, यानी कि बी सी, बी सी की वैल्यू सिक्सटी है और बेस ए बी, तो टेन सिक्सटी होता है under root three, sixty upon A B, तो ए बी की वैल्यू कितनी होगी sixty upon under root three. मैंने क्या कहा था, अंडर रूट को कभी नीचे नहीं छोड़ते, तो सेम नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, तो ये आएगा सिक्सटी अंडर रूट थ्री, और अंडर रूट थ्री के अंडर रूट थ्री में होगी तो थ्री, तो ये थ्री से ट्वेंटी टाइम्स, तो ट्वेंटी अंडर रूट थ्री, तो ये आ गई हमारी ए बी की वैल्यू। अब देखो दूसरा ट्रायंगल था हमारा क्या, दूसरा था ए बी डी, ठीक है, इसमें टेन थर्टी लग जाएगा in triangle A B D. तो अगर हम टेन थर्टी लगाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, सामने वाली साइड ए डी यानी कि एच है हमारी हाइट ऑफ टावर और बेस है ए बी, तो H upon A B. Tan thirty की value one upon under root three, H upon A B की वैल्यू आ गई थी हमारी ट्वेंटी अंडर रूट थ्री। तो ये क्रॉस करेंगे तो ये यहाँ पहुँच जाएगा twenty under root three upon under root three, H यहीं रहने दी, अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री गई, तो ये क्या आ गई एच। तो हाइट ऑफ टावर कितनी होगी ट्वेंटी मीटर। हमसे हाइट ऑफ टावर पूछा था, वो height of building sorry H, height of building कितनी होगी ट्वेंटी मीटर। देखते हैं next question, question number six. अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करा करें, ठीक है। तो इसमें लास्ट सिक्स दिया है, two poles of equal heights are standing opposite to each other on either side of the road, ठीक है, which is eighty metre wide, और रोड की चौड़ाई कितनी है eighty metre. Find a point between them on the road, road के बीच में एक पॉइंट निकालना है। The angles of elevation of the top of poles are sixty degree and thirty degree respectively. Find the height of poles and the distance of point from the poles. तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखते हैं इसमें दो पोल्स हैं, इक्वल हाइट है, दोनों पोल्स की इक्वल हाइट है, और एक ऐसा पॉइंट है यहाँ पर जिससे एक टावर का एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है सिक्सटी और एक का कितना है थर्टी। और उसमें और क्या कहा है, या और जो रोड है एक ये रोड के आइदर साइड है किनारे पर, और रोड की जो चौड़ाई दी है वो दी है एट्टी मीटर। तो मान लो ए है, ये बी है, ये सी, ये डी और ये पॉइंट है ई, ठीक है।
तो अब देखो आप क्या कर सकते हो। एक तो हमसे हाइट ऑफ टावर पूछिए, तो अगर एच इसकी है तो एच इसकी होगी, क्योंकि उसने पहले ही कहा है दोनों टावर्स की हाइट सेम है। और हमें और क्या बताना है, and the distance of point from the poles, और distance of point from the poles, इस पॉइंट, इस पॉइंट की डिस्टेंस बतानी है पोल्स से, यानी कि ए ई, बी ई और एच हमें फाइंड करनी है। ठीक है, तो पहले लिख लेता हूँ, let H is be height of tower and A E and B E is distance of point from poles, क्योंकि ए ई इस पोल से हो गई ए डी से, और बी ई इस बी सी पोल से डिस्टेंस होगी इस पॉइंट से इन टावर की। तो देखो अब दोनों ट्रायंगल्स को अलग-अलग कंसीडर कर लेंगे, ए ई डी, तो in triangle A E D, A E D में हमें दिख रहा है टेन सिक्सटी लगाएंगे हम, टेन सिक्सटी, तो क्या मिलेगा हमें H upon A E, H upon A E. अब टेन सिक्सटी की value under root three H upon A E, तो यहाँ से एच की वैल्यू कितनी आएगी under root three A E बराबर एच। अब दूसरे ट्रायंगल को देखेंगे हम, थर्टी वाले को, तो ये E B E C B E C, आप कुछ भी लिख सकते हो, ई बी सी भी लिख सकते हो, C B E B, B E C भी, क्योंकि ट्रायंगल ट्रायंगल ही है तीनों साइड। अब इसमें टेन थर्टी लगाएंगे हम, इसके हिसाब से परपेंडिकुलर एच और बेस बी ई, तो tan thirty under root H upon B E, तो यहाँ से एच की वैल्यू क्या आएगी B E upon under root three. तो इसे मानो फर्स्ट, इसे मानो सेकंड, तो इनकी राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगी। तो from equation first and second under root three A E बराबर होगा B E upon under root three के। अंडर रूट थ्री की यहाँ मल्टीप्लाई होगी तो थ्री ए ई बराबर बी ई, यानी कि इससे हमें क्या पता चलता है, जो तीन टाइम्स ए ई जो है वो बी ई के बराबर है, जो बी ई डिस्टेंस है उससे तीन गुना है ए ई। ठीक है, मतलब बी ई ए ई का तीन गुना है, three times A E, B E जो है वो ए ई का तीन गुना है। अब इससे हमें क्या ए ई ए बी टोटल हमें अस्सी मीटर दिया हुआ है ना, अब हम लिखेंगे फ्रॉम फिगर। फिगर से आपको देखो क्या पता चलेगा कि जो ए बी है वो A E plus B E के बराबर है। जो ए बी है वो किसके, A B plus B E के बराबर है। ए बी की वैल्यू अस्सी दी है, ए ई यानी कि मैं बी ई की जगह थ्री ए ई लिख दूंगा, ए ई को ए ई रहने दो और बी ई की जगह लिख दो थ्री ए ई। तो अस्सी बराबर फोर ए ई, तो ए ई की वैल्यू कितनी होगी, अस्सी बटे चार बीस, यूनिट किस में थी, मीटर में, तो मीटर। ये आ गई ए ई की वैल्यू। हमें एक तो ए ई फाइंड करना था, ए ई, अब बी ई क्या होगा, थ्री टाइम्स ए ई यानी कि सिक्सटी मीटर, तो हमारी बी ई भी आ गई। और एक क्या करना था हमें, एच, तो फ्रॉम इक्वेशन वन, इक्वेशन वन में क्या था, एच बराबर अंडर रूट थ्री ए ई, तो अंडर रूट थ्री ए ई की वैल्यू कितनी थी, ट्वेंटी, तो हाइट ऑफ टावर कितनी हो जाएगी, twenty under root three metre. तो हमारी तीनों वैल्यू फाइंड हो गई। एक हमसे हाइट ऑफ टावर पूछी थी और ई पॉइंट की डिस्टेंस पूछी थी दोनों पॉइंट से, तो ए ई ट्वेंटी मीटर और बी ई सिक्सटी मीटर। तो लास्ट क्वेश्चन, इसमें एक क्वेश्चन और है बस, क्वेश्चन सेवन, ये लास्ट है। तो इसमें क्या कह रहा है, the angle of elevation of a cloud from a point sixty metre above the surface of the water of lake is thirty degree and the angle of depression of its shadow in water of lake is sixty degree. Find the height of the cloud from the surface of water. तो देखो इसमें कहा है angle of elevation of a cloud from a point sixty metre above the surface of water. तो मान लिया ये है हमारी सरफेस ऑफ वाटर, इससे भी सिक्सटी मीटर एबव कोई पॉइंट है, ये हमें सिक्सटी मीटर एबव कोई पॉइंट है, ठीक है। और यहाँ से एंगल ऑफ एलिवेशन जो क्लाउड का बनना है वो बनना है थर्टी डिग्री, ठीक है। इसे ऐसे मान के इसे ऐसे जोड़ लो, और उसमें फिर कहा है ये thirty degree and the angle of depression of its shadow in water of lake is sixty degree. And ये वाटर ऑफ लेक में जो इसकी शेडो है इससे जो एंगल ऑफ डिप्रेशन पड़ रहा है वो कितना है, सिक्सटी डिग्री, ठीक है। और क्या कहा है इसमें, नहीं ये कहा है angle of depression of its shadow in water of lake, यानी कि ये तो हमने वाटर की सरफेस मानी थी ना, तो वाटर ऑफ लेक नीचे तक होगा, तो ये ऐसे बनेगा एंगल वाटर ऑफ लेक, ठीक है।
अब दोबारा पढ़ लो और फिगर को देखो मैच करते हैं। The angle of elevation of a cloud from a point sixty metre above the surface of water. अगर ये वाटर की सरफेस है, इससे सिक्सटी मीटर एबव से जो एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है वो बनना है thirty degree. And angle of depression of its shadow in water of lake, इसकी शेडो का वाटर इन लेक में जो एंगल बनना है वो सिक्सटी डिग्री है। Find the height of the cloud, height of the cloud from the surface of earth. तो surface of water, surface of water, तो ये भी हमें पता है कितना होगा, सिक्सटी मीटर। और ये कितना होगा, मान लिया हाइट ऑफ क्लाउड कितनी है, एच, ठीक है। अब आपको एक बात पता है, जितनी हाइट ऊपर होगी पानी के सरफेस के उतनी ही नीचे होगी। तो ऐसे फिगर के हिसाब से तो और बड़ी बनती है, लेकिन ये कितनी होगी, सिक्सटी प्लस एच, क्योंकि जो वाटर में वाटर है जैसे उसमें परछाई जितनी ऊपर, मतलब जितनी चीज़ ऊपर है उसकी जो परछाई बनेगी शेडो, वो उतनी ही नीचे तक भी जाएगी, ठीक है। तो ऊपर इसकी सिक्सटी प्लस एच हाइट, तो अंडर भी वाटर के कितनी होगी, सिक्सटी प्लस एच। बस इसमें फिगर बन जाना चाहिए। अब ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हाइट ऑफ क्लाउड पूछ रहा था, तो ये मान लो A B C D E और ये पॉइंट एफ। तो अगर मैं इस ट्रायंगल को देखूँ ए बी डी, तो मुझे सिक्सटी डिग्री और ये दिया है, तो मुझे यहाँ से ए बी की वैल्यू पता चल जाएगी। तो इन ट्रायंगल कौन सा, A B D, A B D में क्या था, अगर मैं टेन सिक्सटी लगाऊं तो कितना आएगा, B D upon A B, base A B है, तो टेन सिक्सटी होता है under root three, B D की value sixty upon A B, तो यहाँ से ए बी ऊपर चले जाएगा और sixty upon under root three, under root को हटाने के लिए under root three, under root three, तो कितना आएगा sixty under root three upon three, तो ये आ गया twenty under root three metre. ये आ गई हमारी ए बी की वैल्यू। अब दूसरा ट्रायंगल हाइट ऑफ टावर निकालनी है, हमारे पास ए बी आ गई है तो टेन थर्टी लगा देंगे। In triangle A B C tan thirty, tan thirty कितना होगा, ये परपेंडिकुलर है एच और A B, H upon A B, इसकी value one upon under root three, H की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ए बी दिया ट्वेंटी अंडर रूट थ्री, ठीक है।
इसमें थोड़ी मिस्टेक हुई है, देखो अभी हमने ये लिया था ना ए बी, ये डी नहीं, ये, ये तो हम पे कोई गलती से ये थी नहीं इसकी ओरिजिनल लाइन, तो A B F, A B F होगा, ठीक है। तो ए बी एफ, तो ए बी एफ, रुक जाओ तो मैं इसे यहाँ दोबारा कर देता हूँ। देखो इसमें थोड़ी मिस्टेक हुई है, तो हमारा ट्रायंगल जो बनना था वो बनना था ए बी एफ। अब देखो ए बी एफ में तो ये टेन सिक्सटी लगाएंगे हम, कितना होगा B D plus D F, यानी कि sixty plus sixty plus H, तो वन ट्वेंटी प्लस एच हो जाएगा। लेकिन पहले मैं लिख देता हूँ B F upon A B. Tan sixty की value under root three, B F की value one twenty plus H हो जाएगी जुड़कर, और ए बी की वैल्यू हमें पता नहीं है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा under root three A B बराबर वन ट्वेंटी प्लस एच, इसे यहीं रहने दो। दूसरे जो है दूसरा ट्रायंगल ए बी सी वो सेम रहेगा, टेन थर्टी कितना था हमारा एच अपॉन ए बी, तो यहाँ से one upon under root three H upon A B, तो ए बी इधर आ जाएगी और यहाँ क्या आ जाएगी अंडर रूट थ्री एच। अब एच की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लो, तो ये कितनी आएगी, या ए बी की कैसे ही कर लो आप, ए बी भी है यहाँ ए बी है, तो यहाँ से ए बी की वैल्यू रख दो one twenty plus H upon under root three. जब मैं यहाँ पर रखूँगा ए बी की जगह one twenty plus H upon under root three, तो ये क्या आएगा अंडर रूट थ्री एच। अब अंडर रूट थ्री की क्रॉस मल्टीप्लाई होगी तो ये one twenty plus H, under root three के अंडर रूट थ्री में होगी तो थ्री एच, ये प्लस का इधर माइनस में हो जाएगा थ्री एच माइनस एच, तो कितना आया टू एच, और ये वन ट्वेंटी। तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी one twenty upon two sixty metre. यानी कि हमारे पास जो हाइट ऑफ क्लाउड है वो कितनी है सिक्सटी मीटर, लेकिन वो sixty metre above the water surface थी। और हमने से क्वेश्चन में जो कहा है वो पूछ रहा find the height of cloud from the surface of water, तो सरफेस ऑफ वाटर तो ये थी ना, तो सिक्सटी तो ये हो गया और एच की वैल्यू आई है सिक्सटी। तो आप लिखोगे यहाँ पर height of cloud from the surface of किसकी थी? वाटर की सरफेस से। तो वो कितनी होगी? एच प्लस सिक्सटी। एच की वैल्यू भी सिक्सटी है और ये सिक्सटी, तो कितनी आएगी? वन ट्वेंटी मीटर। तो हमसे यही पूछा था, वन ट्वेंटी मीटर। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो पढ़ते रहिए, हंसते रहिए। Thank you.